NewsClick की तरफ से आप सबका खबरची भाषा के साथ मीडिया पर खरी खरी कार्यक्रम में स्वागत है। खबरची जो सबकी खबर ले और सबको खबर दे, और तो और मीडिया की खबर ले, वह भी बिना कोई लाग लपेट के, काग दृष्टि के साथ। मीडिया की परेशान कुन चुप्पी, मीडिया में कान फोड़ू कोहराम, मीडिया द्वारा ट्रायल, खबरों की राजनीति, पॉलिटिक्स ऑफ न्यूज़ पर बातें हों खरी खरी।
We are against the death penalty. They pick up these politically correct
इसलिए उनको इमरजेंसी याद आ रही है।
हिंसा भड़काने के लिए आपको जिम्मेदार
वाह मोदी जी वाह, वाह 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 मोदी।
मीडिया की भाषा, उसका लहजा किस कदर आक्रामक हो गया है, इसका एहसास क्या दर्शकों को हो रहा है? रिपब्लिक टीवी और उसके अर्नब गोस्वामी अक्सर ही चर्चा में रहते हैं। प्राइम टाइम में देखिए उनका लहजा, उनके शब्द।
Who spreads fake news? The right wing or the right wing baiters? Note, I'm not calling it right wing or versus left wing, because the left wing does not exist. And those who call themselves left, left wing are neither leftists nor Bolsheviks. The question is, who takes the liberty to make declarations without a fact check? The right wing or the non-right wing?
वह सीधे-सीधे बता रहे हैं कौन है दक्षिणपंथी और उसमें खुद को भी शामिल कर रहे हैं। ऐलान कर चुके हैं कि कोई वामपंथी नहीं है, क्योंकि वामपंथ पर तो, अ, वामपंथ मर चुका है। दक्षिणपंथ पर हमला करने वाले लोग हैं जिसे वो कहते हैं राइट विंग बैटर्स, और फिर टुकड़े-टुकड़े गैंग का हवाला देते हैं। ये टुकड़े-टुकड़े गैंग क्या है? कौन लोग हैं इनमें टुकड़े-टुकड़े करने वाले? ऐसे एंटी नेशनल का हवाला दे रहे हैं। ये सारी शब्दावली क्या मीडिया की शब्दावली है? ये तो भाजपा, संघ और उसके साथ चलने वाले लोगों की शब्दावली है। Anti Modi, anti BJP, anti RSS, anti national, यानी खुद अर्नब बता रहे हैं कि जो मोदी के खिलाफ खड़ा है, जो बीजेपी के खिलाफ खड़ा है, जो आरएसएस के खिलाफ है, वह देश के खिलाफ है। देश यानी मोदी, देश यानी बीजेपी, देश यानी आरएसएस। इस तरह की शब्दावली के साथ लाखों करोड़ों दर्शकों तक पहुंचने वाली ये चैनल किस तरह का माहौल बना रहे हैं, किस तरह की नफ़रत के बारे में बात कर रहे हैं, और उस पे तुर्रा ये कि इनको आप मुख्य धारा के टीवी चैनल, मुख्य धारा के पत्रकार, मुख्य धारा के मीडिया के तौर पर देखते हैं, समझते हैं और इन पर बात होती है।
दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal अपने मंत्रियों के साथ लेफ्टिनेंट गवर्नर के यहाँ धरने पर बैठे। इसकी जो रिपोर्टिंग हुई उसके बारे में क्या कहा जाए, कैसे उसे विश्लेषण किया जाए, आइए आपके साथ देखते हैं कुछ shorts।
Delhi has gone from bad to worse. There is no governance. There is nobody in charge. And Chief Minister Arvind Kejriwal has been sleeping in an air-conditioned room in the Lieutenant Governor's office for 1 week. He refuses to work. Across the country, a movement has started now to try and convince him to work.
और उसी समय दिल्ली में आई धूल, धूल भरी आंधी और उसको किस तरह से मीडिया ने जोड़ा केजरीवाल के धरने के साथ और बताया कि दिल्ली की सांस घुट रही है और केजरीवाल एसी में बैठे हैं, दिल्ली वालों की उनको कोई चिंता नहीं। यह धूल भरी आंधी हरियाणा में भी थी, राजस्थान में भी थी। क्या मीडिया ने वहाँ के मुख्यमंत्रियों के बारे में बात की, पूछा कि वहाँ से लोग जो मर रहे हैं, तबाह हो रहे हैं, उनकी जिम्मेदारी किसकी है? नहीं। वो तो, अ, शुक्र है कि देश के चार मुख्यमंत्री, केरल के पिनराई विजयन, पश्चिम बंगाल की ममता बनर्जी, आंध्र प्रदेश के चंद्रबाबू नायडू और कर्नाटक के कुमार स्वामी, जब दिल्ली पहुँचे और उन्होंने केजरीवाल की जो, अ, मांगे थीं उसका समर्थन किया, तब मजबूरन मीडिया को कुछ कवरेज दिखानी पड़ी। उनको ये बताना पड़ा कि देश भर में इन तमाम सवालों पर चिंता जाहिर की जा रही है। देश के चुने हुए, अ, मुख्यमंत्री दिल्ली के मुख्यमंत्री के पक्ष में उतर रहे हैं, यानी कुछ ऐसे सवाल हैं जिनके बारे में बात करना ज़रूरी है। और इन तमाम मुख्यमंत्रियों ने बताया कि वो प्रधानमंत्री से मिलेंगे, मिले भी और इस, अ, सवाल पे बात की। इसमें जो एक बड़ा सवाल जुड़ा हुआ था जिसके बारे में धीरे-धीरे बहुत कम कुछ चुने हुए मीडिया घराने बात कर रहे थे, और जो बहुत बड़ा एक सवाल लोकतंत्र के लिए है कि जो आईएएस है, जो नौकरशाही है, जो अफसरशाही है, उसका जो राजनीतिकरण हुआ है इस पूरे प्रकरण में, उस पे क्या हमें सवाल उठाना ज़रूरी है, उस पे क्या बात होनी ज़रूरी है कि अगर एक चुनी हुई सरकार जिस तरह से कामकाज करना चाहती है और जो नौकरशाही जो उसके, अ, नियंत्रण में नहीं है दिल्ली के, अ, ख़ास, अ, संदर्भ में, उस पे किस तरह से बात होनी चाहिए? क्या नौकरशाही पर जो खतरा है, जो एग्जीक्यूटिव, जो इंडिपेंडेंट एग्जीक्यूटिव के बारे में हम बात करते रहे हैं, वो किस तरह से, अ, काम कर रही है? क्या वह एक पार्टी के साथ लामबंद हो गई है? और, अ, मज़ेदार बात ये देखिए कि आज तक सहित बाकी तमाम चैनल यह बताने की कोशिश कर रहे थे अपने दंगल, आज तक ने अपने दंगल कार्यक्रम में दिखाया कि आईएएस कभी झूठ नहीं बोल सकता और आईएएस के बारे में हड़ताल की जैसी बात करने की ज़रूरत नहीं है।
और नूपुर जी, मैं आपसे ये सवाल पूछ रहा हूं, आज दिल्ली की जनता उनके ऊपर यकीन करे जो आठ दिन से एलजी के घर पर बिन बुलाए मेहमान की तरह धरना कर रहे हैं, या उनके ऊपर यकीन करे जो इतने दिन तक चुप थे?
जो मूल बात थी जिस पे चर्चा होना चाहिए था, जिसमें आप पक्ष विपक्ष कुछ भी लें, लेकिन कम से कम रिपोर्टिंग तो ऐसी हो जहां पे ये ना कहा जाए कि कौन सच बोल रहा है और कौन झूठ बोल रहा है। खुद मीडिया एक ट्रायल करने की भूमिका में दिखाई दिया। क्या इन तमाम चीज़ों पर सवाल उठने ज़रूरी नहीं है? कुछ खबरों पर मीडिया की आंखें, ज़ुबान बंद रही या खुली भी तो बहुत कम बातें हुई, चाहे वो झारखंड में भूख से मौतों का सिलसिला हो, किसानों की मौत का सवाल हो या भीड़ तंत्र द्वारा लोगों की लिंचिंग का मुद्दा हो। जहां तक बात भूख से मौतों का है, झारखंड में लगातार भूख से मौतें हो रही हैं। खबरें आ रही हैं कि किस तरह से राशन नहीं मिल पा रहा, आधार से जुड़ा हुआ मामला है, बाकी जो पूरा पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है उसके कोलैप्स का मामला है कि वो पूरा भरभरा के गिर गया है। और ये सारे सवाल सीधे-सीधे राजसत्ता पर हैं, सरकारों पर हैं, लेकिन इनके बारे में कोई गहन खबरें, कोई गहन बातचीत, कोई विस्तृत रिपोर्ट देखने को नहीं मिलती है। हम लगातार अपने दिलेर, बेबाक, निर्भीक पत्रकारों को खोते जा रहे हैं। भारी बोझ है दिल पर। पिछले दिनों ऐसे ही जाबाज वरिष्ठ पत्रकार, कश्मीर की प्रमुख आवाज़ शुजात बुखारी की गोली मारकर निर्मम हत्या कर दी गई। ध्यान देने की बात है कि ठीक उसी समय संयुक्त राष्ट्र की कश्मीर पर एक अहम रिपोर्ट आई थी, जिसे सरकार ने पूरी तरह से मानने से इनकार कर दिया और इस रिपोर्ट के पूरे बनने की प्रक्रिया में भी शुजात बुखारी का एक अहम भूमिका बताई जाती है। राइज़िन्ग कश्मीर के प्रधान संपादक और भारत और कश्मीर के बीच एक अहम डोर शुजात बुखारी को मारने वाले कौन लोग थे, इसका पता लगाने की मांग जोर पकड़ रही है। दिल्ली में 11 पत्रकार संगठनों ने जो बयान जारी किया, जो संयुक्त बयान जारी किया, उसमें शुजात बुखारी के खिलाफ नफरत भरे अभियान चलाने वालों, उन्हें धमकी देने वालों, ट्रोल करने वालों की तरफ इशारा किया और सरकार से मांग की कि इस हत्या की निष्पक्ष जांच हो ताकि पता चले कि हत्यारे कौन थे। लेकिन आप देखिए कि चाहे वो रिपब्लिक टीवी हो, जी टीवी हो या अधिकांश टीवी चैनलों ने पक्का पता लगा लिया कि shujaat bukhari की हत्या पाकिस्तान ने की थी।
Sources have told Republic TV that ISI is likely to be, to be behind this targeted attack of uh, this journalist in Srinagar, and the ISI may have used Lashkar terrorists in Srinagar to carry out this targeted killing.
Well, yes, uh, Shobit, that's the latest we are picking up. Top sources confirming to Republic TV that Pakistani ISI is uh, responsible for the targeted killing of a senior journalist, Shujaat Bukhari, the editor of Rising Kashmir, and two of his PSOs as well. It was a brutal murder.
और उसी समय जो कश्मीर में एक हत्या होती है औरंगज़ेब की, वहाँ पर उस हत्या से संदर्भ में जी टीवी जिस तरह की खबरें चलाता है, जिस तरह से वह बताता है कि पाकिस्तान के होंगे टुकड़े चार या पाकिस्तान पर एक हमला करने का समय आ गया है, इस तरह का जो अंध राष्ट्रवाद टीवी चैनल अपने स्टूडियो में पैदा कर रहे हैं, सवाल ये है कि इस तरह का जो अंध राष्ट्रवाद टीवी चैनल फैला रहे हैं, इन पर किस तरह से लगाम लगेगी, कोई सवाल उठाएगा कि नहीं उठाएगा।
सेना के सामने सीज फायर की मजबूरी रही हो, लेकिन अब ये मजबूरी खत्म हो चुकी है, क्योंकि सरकार ने आतंकवादियों को दिया गया सीज फायर का ये डिस्काउंट खत्म करने का ऐलान कर दिया है और अब जम्मू कश्मीर में आतंकवादियों के खिलाफ सेना का ऑपरेशन फिर से शुरू हो चुका है। सेना औरंगजेब का बदला लेने के लिए प्रतिशोध की अग्नि में जल रही है।
इसी क्रम में बहादुर पत्रकार gauri lankesh की हत्या में जिस आरोपी श्री राम सेना की सदस्य परशुराम वाघमारे की गिरफ्तारी हुई, उसके बयान पर भी चर्चा करना ज़रूरी है। उसने बताया कि अपने धर्म को बचाने के लिए उसने ये हत्या की। इसी संस्था के प्रमुख श्री राम सेनी के प्रमोद मुतल्लिक ने कहा, हर कुत्ते की मौत पर क्या प्रधानमंत्री को बोलना चाहिए?
एसआईटी ने श्रीराम सेना के विजयपुरा प्रमुख को पूछताछ के लिए तलब किया था, जिसके एक दिन बाद संगठन के मुखिया प्रमोद मुथालिक ने नीचता की सारी हदें पार करते हुए पत्रकार gauri lankesh के खिलाफ जहर उगला है। प्रमोद मुथालिक ने गौरी की तुलना एक कुत्ते से की और कहा कि अगर कर्नाटक में कुछ कुत्ते मरते हैं तो प्राइम मिनिस्टर मोदी को क्यों उस पर बोलना चाहिए।
इस व्यक्ति की गिरफ्तारी और संगठन के प्रमुख का ये बयान कई तरह के सवाल पैदा करता है, लेकिन वह सवाल मीडिया में उस तरह से दिखाई नहीं दे रहे, उन पे उस तरह के कार्यक्रम नहीं हो रहे, ना ही इस संगठन का जो पूरा रोल रहा है, पूरी भूमिका रही है, इससे पहले की हत्याओं के साथ जिस तरह से जोड़ा गया है, नाम आया है, उस पर कोई एक विस्तृत प्रोग्राम हमें नहीं दिखाई देता, विस्तृत खबर नहीं दिखाई देती, ऐसी रिपोर्ट नहीं दिखाई देती। क्या इसकी वजह यह है कि हिंदू आतंकवाद पर जो राजनीतिक चुप्पी है उसकी छाया मीडिया पर भी है, मीडिया भी उस पर बात करने को तैयार नहीं है?
इस सन्नाटे को तोड़ने की कोशिशें हो रही हैं मीडिया में, सोशल मीडिया में, वेब मीडिया में, और उन कोशिशों को सलाम करना ज़रूरी है। इस सलाम के साथ ही आपसे लेती हूँ विदा। अगले हफ्ते फिर चुभते हुए सवालों और पैनी नज़र के साथ फिर होती है मुलाकात। शुक्रिया।
We are against the death penalty. They pick up these politically correct causes.
इसलिए उनको इमरजेंसी याद आ रही है।
हिंसा भड़काने के लिए आपको जिम्मेदार ठहराया जा रहा है।
वाह मोदी जी वाह, वाह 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 मोदी।